Hello viewers, welcome back to our channel love yourself. आज मैं आप लोगों के साथ मटर पुलाव की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने चार कप पुलाव का चावल लिया है और अभी चावल को दो से तीन बार पानी से धो लेंगे। तो चावल को हमने अच्छी तरह से धो लिया है। अभी चावल में हम डाल देंगे फिर से पानी और पानी डाल के चावल को पानी में पाँच मिनट तक भिगो के रखेंगे। लगभग पाँच मिनट हो चुका है, अभी पानी से चावल को निकाल लेंगे। तो पुलाव बनाने के लिए चूल्हे पर हमने कढ़ाई को बिठा दिया है। कढ़ाई गर्म हो चुका है, अभी इसमें हम डाल देंगे तीन बड़े चम्मच घी। घी मेल्ट हो चुका है, अभी हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच काजू और दो बड़े चम्मच किशमिश। और अभी ड्राई फ्रूट्स को हल्का फ्राई कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स फ्राई हो चुके हैं, अभी इनको कढ़ाई से निकाल लेते हैं। तो अभी कढ़ाई में जो बची हुई घी है, उसी में हम डाल देंगे दो सूखी लाल मिर्च, एक तेज पत्ता, दो से तीन लौंग, चार से पाँच काली मिर्च, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक जायत्री का टुकड़ा, दो बड़ी इलायची। साबुत मसाले भुन चुके हैं, अभी हम डाल देंगे चॉप्ड किए हुए प्याज। एक मीडियम साइज़ के प्याज को चॉप्ड कर कर लिया है। प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुके हैं, अभी हम डाल देंगे डेढ़ कप हरी मटर और हरी मटर को दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर ऐसे ही चलाते हुए फ्राई कर लेंगे।
मटर फ्राई हो चुके हैं, अभी हम डाल देंगे चावल। तो देखिए, चावल में ज़रा सा भी पानी नहीं है, चावल को अच्छी तरह से सुखा लिया है हमने। चावल डालने के बाद साथ में डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। और अभी चावल को एक से दो मिनट तक भून लेंगे। चावल भुन चुका है, अभी हम डाल देंगे गरम पानी लगभग पाँच ग्लास। पानी डालने के बाद अभी हल्के हाथों से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे पानी के साथ। और अभी हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर आप लोग चाहें तो फ्राई करने के वक्त भी अदरक लहसुन का पेस्ट डाल सकते हैं। और अभी चावल को हम ढककर रख देंगे 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। तो लगभग 8 से 10 मिनट हो चुका है और चावल को अभी थोड़ा सा चला लेंगे। तो चावल लगभग 80 परसेंट तक कुक हो चुका है। अभी चावल में हम डाल देंगे फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स। तो अभी चावल को हम फिर से ढककर रख देंगे पाँच से सात मिनट के लिए। तो लगभग पाँच मिनट हो चुका है, अभी हम ढक्कन उठा लेंगे। तो देखिए, पानी पूरा सूख चुका है और हमारी पुलाव बिल्कुल तैयार है। तो अभी हम गैस को बंद कर लेंगे और इनको गर्मा गर्म सर्व करते हैं। तो अगर आप लोगों को ये वाली रेसिपी पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो चैनल पर अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए।